हेलो और वेलकम बैक टू स्टड़ी टाइम ओली स्टड़ी टाइम ओली में आपका स्वागत है एक बार फिर से हम आपके लिए ले के आए हैं इंस्टा पीटी 2020 एक्सक्लिजिव तो यहां हम डिसकस करेंगे इन्वार्मेंट से लेकर सभी करेंटेफियस को में 2019 से लेकर 2020 तक के इन्वार्मेंट सेक्शन के सभी करेंटेफियस को आपके यहां पे डिसकस किया जाएगा तो चलिए देख लेते हैं आज कौन कौन से आर्टिकल्स हम डिसकस करेंगे पहले तो हम गवर्मेंट और प्रोग्राम और इनिशेटिव को डिसकस कर चुके हैं तो अगर आप मैंने यह लेक्षे डाला है थोड़ा से लेट हो चुका है हमारा और क्योंकि थोड़ी से कुछ प्रॉब्लम्स हो गई थी ठीक है इसके प्रॉब्लम यहां पे लेक्षे नहीं डाल पा रहा था ठीक है तो लेकिन अब हम लेक्षे को कंटिन्यू रखेंगे एनिमल वाइड प्रोटिक्शन से लेक्षे जो भी यहां पे आगे निकल के आता है उसको हम डिसक्स करेंगे तो चलिए आज की लेक्षे स्टार्ट करते हैं देखे आज हम सुरू करते हैं एनिमल वाइड लाइफ प्रोडिक्शन ठीक है तो इसमें सबसे पहला जो आपका आर्टिकल है ची तो चलना नहीं एक्जाम्स अपने टाइंपर हो या ना हो हमें अपने पढ़ाई को उसी इस तरह पर लेकर चलना है ठीक है लिए जिससे हम इस तरह कि पढ़ाई करते हो चलें इसे कोईश पॉइंट्स रह गए है जो आपने कवर नहीं किये हैं तो उसे आप जल्देली कवर कर लीजी ठीके यहां हम बात करेंगे चीता री इंट्रोडेक्शन प्रोजेक्ट के बारे में ठीके की चीता को री इंट्रोड्यूस किया जा रहा है ठीके आपको करना यह एक अगर आप चाहें तो इसका प्रिंट आउन निकल वा सकते हैं वैसे तो मैंने इसकी पीडियेफ जो है टेलीग्राम ग्रूप के अंदर शेयर कर दी है तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है सबसे पहला पॉइंट याद रखना है इसको हम क्या कहते हैं अफ्रीकन चीता हम क्या कर रहे हैं सेंटर ने यहां पर कंटेक्स अगर देखते हैं सेंटर ने अलाओ कर दिया है ठीक है यह पॉइंट क्या रखना है सेंटर ने अलाओ किया है मतलब सुप्रीम कोट ने रिसेंट अंदर आता है तो यह आता है वल्नरेबल स्पीसिस के अंदर ठीक है पहला कोश्चन आपका यहां से सॉल हो गया यह किस के अंदर आता है वल्नरेबल के अंदर आता है ठीक है पहला पॉइंट यहां रखना है इंडिया के अंदर यह एक्स्टिंट हो चुका है मतलब इंडिया बगिर अनाम से जानते हैं एकची जह रहते हैं और लेके आ रहे हैं और जहां पर लेके आ रहें तो जHH का कानाब है MP के अंदर हम लेके आएंगे Namibia district के अंदर इसको रखा जाएगा चीता को ठीक इंट्रोड्यूस किया जाएगा तो यह सारे आपको यहाँ पर याद रखने हैं काफी याद है important यह points हो जाते हैं देखें तो यह सारे points आपको यहाँ पर clear हो गया होंगे ठीक है तो NTC जो हमारी अथिर्टी है यहाँ पर याद रखना है आपको कि National Tiger Conservation Authority तो यहाँ पर काम करती है तो यही जो है यहाँ पर काम कर रही है ठीक है अफ्रीकन चीता को यहाँ पर लेके आया जाएगा अफ्रीक हमारे continent है तो वहां से अफ्रीकन चीता को वहां पर लेके आ जाएगा कहां से लेके आ जाएगा नामीबिया जो है वहां से लेके आ जाएगा किस इंडिया के अंदर कहां पर लेके आया जाएगा ठीक है यह पॉइंट से आठ रखना है ठीक है नेक्ट हम बात करते हैं जिसे रियू इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट है जो पहले भी जो इस पीसिड जो है वहांसे हट चुके हैं ठीक है किसी भी एरिया से किसी भी एरिया से बिल्कुल extinct हो चुक है तो उसे एरिया के अंदर फिर से इंट्रोडिउस करना उस species को हम उसे गहता है रियुंट्रोडेक्शन प्रोजेक्ट ठीक है तो एक तरीका से रियुंट्रोडेक्शन प्रोजेक्ट है इको सिस्टम फंक्शन ठीक है तो जब भी जो हमारे इको सिस्टम फंक्शन है उसको हमें रिस्टोर करने के लिए उसको बढ़ाने के लिए यह हम स्ट्रेटेजी लेके आएं हैं तो यह पूंच सापको यार रखना है ठीक है कुछ फैक्शुल इंफॉर्मेशन देख लेते हैं जो कि आपको यार रखने देखिए यह जो है इसका जो चीता का क्या है नाम क्या है यह सारी सी यार रखने ज़रूत नहीं है कि यह अब यह कभी पूछ लिया जाता ठीक है लिवन नेपल हमने डिसकस कर लिया आई उसीन के अंदर यह वल्लेबर क्रिटिकरी के अंदर है ठीक है जो सबसे पहले कंट्री के लास्ट जो है लास्ट टाइन कब दिखा गया था तो यह चारी चाहिए आपको यहां पर यार रखन क्रिटिकरी में रखा गया याद रखेगा चीता जो है अलग है और एसियाटिक चीता अलग है तो एसियाटिक चेता किस कर्टेगरी में है क्रिटिकली इंजेंडर कर्टेगरी के अंदर है तो यह चुई आपको यहां पर याद रखना है जो कि सिर्फ अभी इरान के अंदर बचा हुआ है और बाकी हर जगह से है, वज़कि एकि स्ट्रीक हो चुका है ठीक? रीजन क्या रीजन हो चुके है, कि यह एक्स्ट्री vaccination किये तो देखें कभी आपसे रिजन पूचा जाए अगर में इस तरीके से रिजन पूचलिया जाता ए तो एक सिंपल वे में अगर मैं बताओं holistic way में कि रीजन अगर आपसे पूचा जाए तो आपको क्या रखना है कि normal से जो सबके लिए होता है की वाजते से जर्रेनल प्रॉब्लम से ठीक है जो हार इससे के साथ extent होने की जोबी extent होता है है problem जो critically endangered होते हैं इंडेंजर क्रीच में आते हैं तो यह सभी सभी के साथ यह problem है तो यह सारी problem सा इंदर आजाता ठीके लामिट हो रहा है वहां पर नहीं रहा रहा है गरमी आदा बढ़ गई यह सर्दी आदा बढ़ गई इस तरीके जो कंडीशन हो गई वह सारी चीजिए है अदर ही आधा ठीक है तो सब्सक्राइब अब फटट हम देख लेते हैं यह कैसी फूल-फॉल-प बोडी है किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है मिस्ट्री ओफ इंवर्मेंट फोरेस्ट और क्लाइमेट इंडिये इंपोर्टन इंफोर्मिशन ने इसको इस तर्शी बोडी जो है यहां पर यह बनाया गया था किस एक्ट के तहर्ट वाइल लाइफ प्रोटेक्शन एक 1972 के अंद मिनिस्टर रहते हैं वहाँ पर तो यह इनकी यहां पर चेर्मेंट रहते हैं यह इंपोर्टन इफोर्मिशन याद रखना है सकंड नमबर पर याद रहता है इसके साथ एट आठ लोग यहां पर एक्सपर्ट रहते हैं ठीक इस बोडी के अंदर तो यह चीज़िए आपको याद रखने इस तरी कहां पय॥ पूचा सकता है एक्सपर्ट मेसे औरहते हैं अदरी के कुछ फंकिंशन देख लेते हैं ठीक हिए यहां पर करता है कि किसतरी कि हमें इसके रेजर्व करना चाहिए सब्सक्षियन चाहिए चिए इस इस ही हिए तक हिसे इस पेशिक तो यह सारे पॉइंट जो है यहां पर डिसकस करते हैं देखने ठीक है अन्वल और रिपोर्ट लेकर आती पार्लामेंट के अंदर की पूरे साल भर का डाट डेटा यहां पे कलेट करती है कि टाइगर के संख्या कम हो रही है जादा हो रही है वह सारी जो है इसके अंदर यह अंदर की जाती है प्रोजेटाइगर्स परोजेक्ट नौनीर यह centrally sponsored scheme है ठीक है कैसा scheme है CSS या रखना है centrally sponsored scheme है ministry of environment forest and climate change के यह अंदर आएगा project tiger जो funding के support है ट्राइगर रेंज streets के अंदर के रहता है institute conservation तो छुड़े छुटे information आप इसके अंदर याद रख सकते हैं ठीक है बाके ऐसे आपको turtle rehab center कामापीन भी है तो पहले यह इस तरीके से पहला जो है rehab center बनाया गया है turtle के लिए तो यह points स्यार रखना है जब भी कुछी पहली हो जाती वह आपकी exam perspective से काफिया important हो जाती है तो याद रखना है कि वह बिहार के अंदर बनाए state आप से specific पूछा जा सकता है कि जो पहला rehab center बनाया गया है turtle के लिए वह काकिस state के अंदर बनाया गया है तो option में रहाएगा आपके बिहार जहार खांड MP गुजरात राजस्तान तो आपको याद रखना है वह कहां याद रखना है next हम मूव करते है नेक्स आर्टिकल के ओर जो हमारा नेक्स आर्टिकल है वह है भीतर कनी का census on saltwater crocodile ठीक है तो यह point याद रखना ठीक है भीतर कनी का census on saltwater crocodile तो एक तरीक नाम समझ मेंदार से ठीक है से किसकी उपर saltwater क्रोडैल के ऊपर तो सबसे कैम से उपर्म neural के होते पुर्ण ये पहुते हैं मगर् मघर होता हैं चांपने काफी सुना होगा India into मगर जा रहा है मघर मच मच तो इंडिया के इंदर जो स्पैसिफिक पाया जाता है वह कौन सा होता है, मगर मचछी होता है फिर होता है, घरयाल ये आरखना है, ये ये तीनों है तीनों कि आपको काटिगरी याद रखन identified कि Salt Water किसे कैटिगरी के आता है IUCN के अंदर किसे कैटिगरी के अंदर आता है तो यहाँ पर आप याद रखिएगा salt water जो है least concern ठीक है least concern की category में आता है अब least concern की category में कैसे आता है आप यहां से अनुमान लगा सकते हैं जैसे जो census निकल के आया है census ने देखा है कि यहां पे increase हुए है 15 salt water crocodiles ठीक है from last day तो last year से अभी जो है 15 salt water crocodiles है वहां पी increase हो गए है पहले किते थे there are now 17 1757 crocodile in the park census ठीक है तो पहले अभी जो है 1757 crocodiles है पहले जो थे यह तीन जनवरी 2020 को सेंसे बहुत है लाश्ट जो से 1742 थे तो यहां पर क्या हुआ 15 crocodiles यहां पर बढ़ चुके हैं salt water तो आप अंदाजा लगा चुके हैं कि कोई चीह अगर इस तरी के से बढ़ रही है और इसकी नंबर्स इत्ते जादा हैं तो यहां पर यह किस काटेगरी में आएगा ठीक है तो यह पॉइंट्स यार्धशन रखना है सेकेंड्र मगर अगर मैं मगर की बात करता हूं चली मैं specific एक एक चली यहां पर detail में discussion हम कर लेते हैं पहले हम मगर की बात ही कर लेते हैं तो मगर जो इसे हम इंडियन क्रिकूडस को बीकाज़ उर्वार्श कर्णोडग से इंडिया इंडियन सबकॉंटिनेट के नंदर यहां पे लाधा पाए जाता है इसको बतायागा यह बना क्रिकूर्ट के न्दर आता है ठीक मगर जो है मिल्स प्रेस उस पीसे से लेक्स थार रिएबरस मा स्टियन के रेट लिश्ट के अंदर तो गरियाल जो हता है इंपॉर्टेंट हो जाता है फिस इटिंग क्रोडाइल यह आपको याद रखना है ठीक है नेटिव इंडियन सब कॉंटिनेंट का ठीक है तो यह चीज भी यहां पर आप याद रख सकते हैं जो इंडिये कंदर पाय याटा इंक्रीज हुआ है ठीक है प्रेज़ंट रिवर ऑफ नैसे नैशनल चंबर सेंचुरी हो गया करतां निकाहट वॉइलड संचुरी होगा सुंड रिवर संचुरी कर सकते हैं रटना नहीं पर बना नहीं आप एक पर रेज कर सकते हैं। हाँ यह चीज़ जरूर याद रखिए का कौन किस के अंदर है ठीक है सॉल्ड वोटर क्रिक्रिक क्रिक्रिक कर मैं बात करते हैं अभी हमने डिसकस किया जिसके सेंसे हुआ है तो कि लार्जेस्ट और लिविंग रेप्टाइल से ठीक है तो यह जो है लीस्ट कंसर्न आयूसीन क बहुत जाता इंपोर्टन हो जाता ठीक है कभी भी आप किसी भी स्पीसिस के तरिके से जो निज्योज में है अगर है तो उसके आयर में क्या क्या रखना है पहले तो आयूस की आयूसीन स्टेटस ठीक है फिर उसका किस स्टेट्टियूल के अंदर है वाइल लाइप कहां कहां यह चीज़ पाई जाती है ठीक है और इसके अंदर कौन कौन से प्रोजेक्ट चल दें अगर इतनी इंफॉर्मेशन आपको किसी भी स्पीसिस की उपर याद है तो यह मानगी चलिए कि आपका कोशन गलत नहीं जाने वाला आप सभी प्रकार के कोशन कोई भी एक्ज गुझرाद, महाराश्टर, करनाटका, आन्ध प्रदेश चार स्टेट के नाम आपको पाहाषर्ड याद रकना है है गुझराद, महाराश्र, करनाटका, आंध प्रदेश ठीक है लिस्ट के आंदा हम देखते है वाईलल एपोटेक्षंएक्शन सीजूल 1 के अंदर इसको मे पोचिंग वगरा करते हैं उसको मारते हैं तो आपको यहां पर बहुत बड़ी सजा देखने को मिल सकती है तो इसको काफी अदर प्रोटेक्ट किया जाता है तो यह पॉइंट्स आपको यहाँ पर याद रखना है देखिए एपेंडिक्स वन के अंदर सीमेस कन्वेंशन के अ यहां पर ग्रेटिकली इंटेंट्स जो है सब बहुत जाद इसको प्रोटेक्शन मिल है हर चके से ठेके इसके अंदर जो है कुछ प्रोग्राम सब देख लीजिए रिकवरी प्रोग्राम अंडर इंटीग्रेटीड डेप्लमेंट वाइड लाइफ हैबिटेट मिनिस्ट्री इसको चलाई गया है कुछ प्रोग्रेट के हम बात करते हैं प्रोजेक्ट के डिच और इंडे चलागार प्रोग्रेट की कि यहां प्रोजेक्ट है इस टीट ओफ राजस्तान का प्रोजेक्ट है यहां पर क्या किया जाएगा जो फैंसिंग को बस्टेड है कहा कहा कैसे इस्टिंट हो रहा है इसको इनको जो है सिकर किया जाएगा इनकी एडिये को काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है यह तो यह आपको क्रेइभ स Courtney और माहराना आपको बताना कि आपको बता नहीं मद्ध प्रधिस, तूँसरा इसके अंदर किस चीज़ को प्रट dette किया गया हैं 2013 ग्रेट इंडियन बस्ताथ जी, आई B, यहां पर प्रटेट किया गया है ठीके नियस्ट रूला पार्डू वाइड लाइफ सेंचूरी कहाँ पर है, आंध प्रजिस के अंदर है और किसको प्रोटेक्ट किया गया है, जी आई भी गरेट इन्डिन बश्टर्ट को प्रोटेक्ट किया गया है राजस्तान के अंदर कौन सा है डेजर्ट नेशनल पार्क सेंचुरी डेजर्ट है तो आप अनुवान लगा सकते हैं मतलब राजस्तान तो डेजर्ट नेशनल पार्क सेंचुरी के अंदर को प्रोटेट किया गया है तो तीनों के नाम आपको यहाँ पर याद रखने हैं काफी अधे इंपोर्टेंट हो जाते हैं चलिए हम नेक्स्ट मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल के और जो देखे काफी अच्छा आर्टिकल है यह बहुत जादे इंपोर्टेंट आर्टिकल भी है आपकी exam perspective से इसे हम कहते है project dolphin तो देखे project dolphin है हम इसके आरे में आप भी बात करेंगे तो सबसे पहले जो project dolphin है तो government यहाँ पर प्लान कर रहा है इसको launch करने के लिए ठीक है call project dolphin along with the line of project tiger जिस तरीके से हमारे various project है project tiger कि हम population जो tiger से उसको increase करें इसके अंदर project tiger के अंदर वैसे ही project dolphin से आपको समझना है कि हमें इनकी population को dolphins के जो population है उसको increase करने के यहाँ पर बात की जा रही है ठीक है I think आपको एक चीज़ किलियर हो गया होगा ठीक है नाम से आपको देखे comparison करते हुँ चलना है अगर एक चीज़ पता है तो आप दूसी चीज़ को किस तरीके से याद रखेंगे project tiger आपको पता है project tiger के अंदर हम tiger की population को increase करने की बात कर रहे हैंगे अपने advertisement बगर भी यह बहुत सारी देखा होगा ठीक है टीव अग्रे में आता रहता है ठीक हर जगह तो project dolphin जो है अगर project नाम पर इस तरीके से particular दिया गया तो मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है कि इनकी population को increase करने की बात की जा रही है ठीक ह अब इस पीसे से तो हम सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पर एक list बना लीजिए फटा फट यह schedule first के अंदर mention है कहां पर mention है schedule one के अंदर जब भी schedule के बात करूं तो कहां हो जाता है wildlife protection act 1972 याद रखेगा wildlife protection act 1972 के schedule first के अंदर mention है तो कब कोई भी सीसे तक है schedule first के अंदर mention है तो appendix first के अंदर mention है तो दोनों के अंदर बन बन हो गया ठीक है next हम आते है CMS convention के अंदर ये जो है appendix 2 के अंदर mention है यहाँ पको ध्यांत देना है CMS के है यह appendix 2 के अंदर mention है तो आपको confuse नहीं होना है ठीक है endangered species के अगर मैं बात करता हूँ तो IUCN के अंदर यहाँ पर endangered species के अंदर यह आ जाता है ठीक है तो यह कहां पर आ जाता है it's not a critically endangered यह क्या है endangered species तो यह चीज़ यहाँ पर आ रखना है इसके वारे में थोड़ा सा और बात कर लेते हैं डॉल्फिन के आवरे में यहाँ पर यहाँ रखना है कि जो डॉल्फिन है वह एक blind species यह इसको दिखाई नहीं देता है ठीक है सबसे पहली बात क्या होता है इसको दिखाई तो अपने यह सिकार कैसे करती है यह इसके पास एक special क्रिटेगरी होता है जैसे हम कहते हैं ultrasonic sound तो ultrasonic sound wave यहाँ पर चोड़ती है और उसकी बेसे sound टकराता है और बापस आता है जिसके यह detect करती है और अपने सिकार करती है ठीक है तो यह चीघी आपको यहाँ पर यार रखना है इसकी पिसल जो एक आपको कह सकते हैं कि इसकी पॉइंट से यह आपको यह रखना है यह जो है totally seven streets के अंदर देखी गए इंडिया के अंदर जो आपको यार रखना है कौन कोन से हो जाती है यह आसाम-ुत सब्सक्राइब यह जो हमने डिसकस कर लिए अल्टरस्वानिक साँड वगर ठीक है और गंगेटिक डॉल्फिन जो है इसे इनके इंदर जो आता है ऑफिसली जो डिसकावर्ड हुआ था एंदर डिसकावर्ड हुआ था ओल्डेस क्रीचर है वर्ड का ठीक है यह आपको यहां रखना है समस्पीस से स्टल्टर कोर्कोडाइल साथ यह सारी चीज़ें आ जाती है ठीक है एकॉर्डिंग टुड वाल्ड वाल्ड लाइफ और डॉ सग्वू रिवर्ड सिस्टम के अंदर को देखा जाता है ठीक है नेपाल इंडिया बंगलादेश वर्ड नाव मोस्टली इस्ट्रिंग फ्रॉम देनी यहां पर इनकी पहले यहां पर देखा जाता था पर अब इस टाइंड पी जो एक्स्ट्रिंग की केडिगरी में आ गया सब्सक्राइब करते हैं इनको प्रिजर्व करने की पीछे जो है कुछ एफोर्ट दिखने के कौन कौन से फोर्ट जो है प्रोजेक्ट यहां पर चला जा रहे हैं ठीक है देखें एक्सें प्लान फॉट गैंगेटिक डॉल्फिन 2010 तक का यह 10 साल का यह प्रोजेक्ट है इसके अंदर क्या किया जाएगा आइडेंटिफाइगा जो भी ठेटेंड चीजें हैं गैंटिक डॉल्फिन के लिए इंपक्ट किया जाएगा रिवर ट्राफिक होगा जैसे चीजे हम डिस्कस कर लिए ठीक है यह आपको यहां पर यहां रखना है डेप्लामेंट फॉइल लाइफ हैबिटेट के अंदर जो हमने डिस्कवर किया है 21 स्पीसेज को उसके अंदर जो एक स्पीसेज आता है वो यह भी है तो हमने डिटेल में डिस्कस किया इसके उपर कोई भी कोशन आ जाता है तो आप लोग बिलकुल यहां पर नहीं छोड़ेंगे सबी कोशन को फटा फट कर लेंगे ठीक है तो इसी हिसाफ से हम आगे छ टिक है यहां रखना है हो बारा बिस्टर से आप अफ्रीकान हो बरा भी कहते हैं जार्वैं सेह horrific हो बार्त आन्टाहें और नोर्मल यह इपाया जा जाता है इंट्रनेशनलि प्रोट्टे लिए बर्ड़ स्पीसेज यहां दuldade हैंै इसको बर्ड़्ड यहां पे क expect लाए ठ ठीक है तो यह चीज़ आपको यहाँ पर याद रखना है ठीक है आई उसीन की स्टेटिस के अंदर अगर हम देख लेते हैं तो यहाँ पर एक दो रिसाइटिंग की दिया गाई जिसे नौर्थ अफ्रीका ठीक है इनका संटिफिक नेम दे दिया ठीक है और ऐशिया के अंदर तो यह यहां पे नाम देजिगा में नोर्साइं इंदर से और क्लेमेंग्डोर्टीस धिया गया हैं और क्लेमेंडॉट्प उटीस मैंक्स de вас क्विणी ऐसा कुछीड़ चािटी में और पर देख लाता है निउस में था तो आपको यह शी पता होना चाहिए इसकी kategories यह कहा पाया जाता है इसकी kategories क्या है ठीक है, तो यह जो चीजे है यह छीज़े आपको यह फे पता होना चाहिए ठीक है नेक्स अम्मारा है सुमातरन राइनो, ठीक है काफ़ी ओध इमपोर्टेंट है, सुमातर सिम्प्राइन राइन है तो जो कि आप मैली इसके से इक्स्टिंट हो चुका सब्सक्राइब सकती है अगर इंडोनीशे के अंदर देखे जाते हैं तो यह सारी चीज़े आपको यहां पर यहां रखनी है इसके अंदर आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं आपको मैं फिगर भी दिखा दूँगा यह देखे लेते हैं इंडिया की प्रस्पेक्टिव से कौन से इंपोर्टन है इसकी प्रस्पेक्टिव से हम देख लेते हैं यहां पर सुमातन जो राइनो है सबसे स्मॉलेश्ट है फाइव इक्स्टेंट राइनो स्पीसे इंट वर्ड वर्ड के अंदर टूटल फाइव स्पीसे से पाय जाते है याद रखेगा टूटल जो है फाइव स्पीसेस है राइनो के उसमें से यह जो है सबसे छोटा वाला है ठीक है मतलब सबसे छोटा भाई एक तरीके से समझे ठीक है तो फाइव एक्टेंट में सबसे चोटा है दो बाकी के जो पांच है उसकी हम बात कर लेते एक सुमातर राइनो हो गया यादा रखना है एक डेन ग्रिटर वन्हों राइनो यादा रखना है दे जान राइन राइनो तो इनके के नाम याद रखना है Hip stores कता है कि कितने टाइपस Wähं कौन अhr raging आपको यहाँ दो ओना चाहिए इंडियन सब्कोंटिनेट इंदे 19th century इंडियन सब्कोंटिनेट के इंदे 19th century की बात कर रहा हूं हम अब 21st century चल दीए भी ठीक है तो 19th century के अंदर यह कहां कहां पाए चाहते थे दे सुमात्रन राइनो थे वह पाए जाते थे कूछ आस्राम के अनर नागालेंड मनिपूर्ट, रिपुरा, मिजोरा, नौर्ट बेंगाल, भुटान, कॉमिलिय, चिटा गॉंग, हिल्टर, यहाँ पे पहले पाए जाते थे, तो इस तरी के साथ इन चीजों को मेंशन कर सकते हैं, ठीक है, तो देखे, यह छोड़ी स्ट इन्फॉर्मेशन होगी, जो आपको य जार रखना है, ठीक है, ने चीजों हम बाता करते हैं, जो मरें एट ऐस्राटिकल है, और इंपॉर्टन भी है, तो यहाँ पर यादा रखना है, आसामी गमोशा, एक त्पर सैंहें, रूटरटल है, ठीक है, मल्टि पर्पर्पर्स आसामी स गमोशा, ठीक है, तो बड़ा ज तर्टल जो है आसामी रूफ टर्टल है उसके तहत यह एक तरीके से एक कॉर्टन टॉविल कुई यहाँ पर देख सकते हैं फिगर के अंदर कॉटन को यहाँ पर प्रदर्सित कर रहे हैं ठीक है एक फंक्षन यहाँ पर किया गया है ठीक है इनकों चुम्सर्ब करने करें क्यो तर्टल कहा है किस के अंदर आता है तो आपको यान रखना है जो है इंडिंजिएड एक तो पहली बाद वाड़ी प्रोटेक्शन एक डडी सेवेंटी वन के एंदर आता है टिक है तो रियर स्ट्रेश्वार्टर स्पीसेज ने चोटा सा तर्टल है तो यह याद रखना है ठी नेक्स आर्टिकल के और मूव करते हैं जो हमारा नेक्स आर्टिकल वह है गुरू गार्षी दास नैशनल पार्क काफी आदा टाइगर रिजर्व 36 गड़ के अंदर है जोब की आपको याद रखना है इस तरी किसे आप देखी हम यहां पर गुरू गार्षी दास के वारे बात कर रहें लेकिन इंडारेक्ली आपको क्या याद हो रहे हैं कितने तो टोटल 46 गड़ कितने हैं टोटल 4 जोब की याद रखन हैं चंक मर्ड चंक अचनक मरा तो अचंक मर ठीके यह कह है जcyj़ हो तो यह गार itel घर टाइगर रिजर की होगा एक ही हो गई ठीक है और एक ही रवती आप देख सकते यह संजी यह देखते हैं ठीक है ना इर तीन होगी चुछछा कई पे भी तिकमे रहा है ठीक है तो इसको यह आप देख लीजेगा मैप के अंदर बढ़ा करके ठीक है आजिक हमारा है इटावा लायन सफारी जो है कहां पर सबसे पहले याद रखना है यूपी के अंदर है तो जब इसके से इसे इंपोर्टन इफरमिशन कम आपको याद रखना है कहां पर यूपी के मल्टिपल सफारी पार्ट जिस्टेटिक लोजन बीडिंग सेंटर विजिटर सेसलेजिशन से चोटी चोटी इस फ्रमेशन है सब कुछ खास रटने के लिए नहीं है बस कोश्चन अगर राइज होगा इसके अंदर तो बस यह होगा कि टावल लाइन सफारी कहां पर है ठीक है नेक्स्ट हम मूव करते हैं बंदीपूर नेशनल पाक सोट भाणे मां डिसकस के बांधिपूर नेशनल पारक कहां है तिस चाहरु में नेटेल में डिसकस करेंगे ठीक है इसमें आप देख सकते होंगे कि यह हमारा यह चलीृसा पक्रमोर नेशनल इकर बैष्पर जयो Спammers थ किया उसके बाद जो है टाइगर की कंजर्वेशन बहुत जादा बढ़ गई टाइगर रिजर्व बनाना स्थार्ट हो गए ठीक है आपको तो वहां से आप यहार रखते हैं 72 के बाद ही जो भी होंगी वह सारी चीज़ होंगे तो बादीपू नैशनल पार्क का विस्टाइब यह आप याया रख सकते हैं यहां पे यहां इसकी लोकेशन आद एक पाद देख सकते इंगे इसके नीचे आप देखिये यहां पर यहां पे आप देखिएiebenाड वायानाड वाइड लाइफ सेंचूरी तो है थी कि नीचे नाड़ जाएंगे तकदिया तुछ मुतूे की न painting इसके इंदर को मिलते हैं जोए नागर होल नेशनल पार्क यह हो गया है तो इसको यहार रख सकते हैं मदुमलाई अभी हमने डिसकस किया नीचे मादुमलाई उपर क्या है नागर होल टाइगर रिजर्फ है फिर उसके बाजू में कौन सा है वाइड लाइफ वाइनाड वाइड लाइफ सेंचुरी हो तो इस अ पार्ट ऑफ निल गिरी वाइड स्पियर रिजर्व इसका पार्ट है तो यह आपको याद रखना है ठीकिए तो इस अ इंडिया का सबसे बड़ा प्रोटेक्ट इडिया है जिसके अन्दित्व सारे नैशन तीशिया के अंदर सबसे बड़ा हैबिटेट है एलेफंटों का तो याद रख सकते हैं चलिए नेक्स्ट मूफ करते हैं जो हमारा नेक्स आर्टिकल है वाइनाइट वाइलाइट सेंचुरी अभी हमने डिसकस किया ठीक है वाइनाइट के वारे में तो अब हम डिसकस करेंगे वाइनाइट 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 सेंचुरी के वारे में ठीक है देखें यहां पे वाइनाइट वाइनाइट सेंचुरी डवलो डव्लु एस के नाम से जाना जाता है ठीक हो more than half of the number of the tiger present in the KELA जिसक अब आभी आप सब लोग पढ़ चुके हैं देख च यहां पर काफ़ी जादा इंपॉर्टेंट जोन है यह तो यहां रखना होता है फिर मैंने पूर्टेंट जोन होता है इस तरह करेंगे जब हम इन्वार्मेंट का अलग से सिरीज लेके आने वाले हैं जिसके अंदर आपको बिल्कुल एक बेसिक से लेकर एक बिल्कुल छोटी छोटी चीज़े जो वहां पर करवाई जाएंगे ठीक है तो बिल्कुल निश्चिन्त हो जाए ठीक है इसके आरह में देख लिए अबाउट वाइनाट माई लाइफ इंडिया टाइगर जो रिपोर्ट रिलीज करी गई है लास्ट यह तो उसके अनुसार जो है और वाइनाट पॉपॉलिशन यहां पर टाइगर की जो पॉपॉलिशन है वाइनाट के अंदर कहा है 75-80 जो टाइगर से इसके अंदर सिर्फ देखे जाते हैं 75-80 की काफी अच्छा है जो कि आता है निलगिरी बाइस पर रिजर्फ के अंदर प्रिविएस आइटिकल में भी हमने यह सारी चीज़े देखी ठीक है तो आपको यह चीज़ क्लियर हो गई होगी होंगी अभी तरक ठीक है जो की बाउंड के जाता है प्रोटेक्टिड इरियन इंट्व हो जाए और भी चीज़ आपका ना छूटा रह जाए तो देखते हैं फटाफंड डिसकस करते हैं और कोशिज करेंगी विसे टाइम हो चुका है तो कोशिज करेंगी हमारे लांश राटिकल हो देखिए अनुआचर प्रदेश जो स्टेट गवर्मेंट है यहां पर प्लाइ करने क्यों कि वह जो इन्फॉर्मिशन है काफिया इंपॉर्टमेंट है वह स्टेटमेंट प्रदेश के अंदर अनुआचर प्रदेश स्टीट गवर्मेंट है उसने 692 किलो मिंटर का हाई बनाने का यहां पर टाइकर रिजर्व से गुजरता हुआ जो है यहां पर आप दे बीच में इस तरीके से कोई पार्ग वागिर आ जाता है तो वहां पर क्या किया जाएगा क्या सॉलुशन निकार जाएगा यह आप यहां पर याद रखना है ठीक है आगे हम थोड़ा से क्यारे में कुछ की इफेक्स सबसे पहले हम डिसक्स करते हैं कि पाकी जो टाइगर र इंडिन बायो डाइवर्सटी और इसको मिला है तो यह आप यार रखें बिल्कुल भूलिए गना है ठीक है कंजर्वेशन और त्रेटन स्पीसिस ठीक है के अंदर इस कटेगरी के अंदर इसको मिला है हॉन्ड विल जो नेस्ट है आपने प्रिवियस अगर आप मेरे करेंट इसको लेक्चर देख रहे होंगे तो वहाँ पर हमने इसको सक्किया था कि हॉन्ड बिल जो नेस्ट है यह अडॉप्टेशन प्रोग्राम की दौरा जिसके अंदर जो उनके जो हॉन्ड विल की जो एक तरीके सा समझ यह जो घोसले हैं तो उनको बचाने की बात की जा रही थी कि तो वह उनको प्रोडिक किया जाए उनको इस तरीके से बचाया जाए कि वह जो है उनको है लोस ना हो ठीक है तो उसके तहरत इनको अवाट दिये गया था तो काफी आदा इंपॉर्टेंट हो जाता है तो यह आद रखना है भरेली और कामिंग रिवन के दौरत तो आ कि पंपुम रिजदा फॉरेस्ट है अंचरप्रित के अंदर आसाम के अंदर नामेडी नेशनल पार्क है तो यह सारी चीज़े रटने की दूरत नहीं है ठीक है कि बिल्कुँ आप सारी चीज़े रटते वह चली तो यह हम अपना आर्टिकल समात करते हैं नेक्स आर्टिकल तो लेक्टर को लाइक कर दीजे नीचे कमेंट कर दीजे ठीक है और बड़ी अंसक प्यारा से नीचे कमेंट कर दीजे इसे हम चीजों को और बढ़ाते रहें या पर और कोशी चीज़ चाहते हैं उसको कमेंट सेक्षिन बताईए और बस सेयर करते दीजे एड्यूकेशन को प्रमोट करते रहे हमारा मक्षन है education को प्रमोट करना तो जो वो करते रहे तो thank you very much for the discussion